दोस्तों क्या आपको पता है कि YouTube पे grow करने के लिए आपको अपना face दिखाने के कोई जरुवत नहीं है ना ही अपनी voice use करने की जरुवत है आप इनके बिना भी अपने YouTube चैनल को grow कर सकते हो और YouTube से पैसे कमा सकते हो YouTube से पैसे कितने मिलते हैं कितने views के कितने रुपे मिलते हैं एक बार मैं आपको just एक example दिखाता हूँ मेरे पीछे एक YouTube चैनल मैंने open किया हुआ है और इसकी earning देखे है आप शोक हो जाओगे यहाँ पे एक बार हम इसके views देखते हैं 127.4 million views हैं इसके भाई सीधा सीधा है 12 करोड से भी जादा views इस चैनल पे आई हुए हैं उसके बाद subscribers कितने गेन हुए हैं अगर आपको subscribers का number दिख रहा हो यहाँ पे 6,91,000 subscribers गेन हुए हैं इस YouTube चैनल पे और इसकी जो earning है वो क्या है earning है भाई 21,23,068 रुपे और यहाँ पे मैं है ना tap करके दिखा देता हूँ आपको per day की earning यहाँ पे अगर आप देखोगे ना 11 सेप्टेंबर को 32,000 रुपे की earning हुई है यहाँ पे देखो आप 2 अगस्त को 35,000 रुपे की earning हुई है मैं एक दिन में 35,000 रुपे की earning हो रही है YouTube चैनल से जहाँ पे ज़्यादा वीडियो भी आपको upload नहीं करनी है आपको अपना face भी दिखाने की जुरुत नहीं है आज की इस वीडियो में आपको 9 YouTube चैनल आइडियाज बताने वाला हूँ ना भाई तने जबरदस्ट चैनल आइडियाज है आप लोगों के लिए best रहेंगे और एक ना एक YouTube चैनल जरूर बना लेना अगर आपका पहले से भी YouTube चैनल है ना तो भाई पार्ट टाइम करके ऐसा एक YouTube चैनल जरूर बना लेना तो अगर आप हमारी वीडियो लगातार देखते हो ना तो आपको पता होगा कि हम क्वालिटी से हैं बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं करते हैं तो यह इस वीडियो को एक लाइक कर दो ताकि मैं ऐसी क्वालिटी मेंटेन कर पा हूँ मेरे को ऐसी वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता रही और लाइक करना बिल्कुल फ्री रहता है लाइक करने के कोई भी पैसे नहीं लगते हैं भाई एक लाइक जरूर कर दो यार तो भाई सबसे पहले यूटीब चैनल के आईडिया पे चलते हैं न उससे पहले मेरे को लगता है आप इन दो बन्दों को तो जरूर जानते होगे अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो अगर आपको हिंदी बासा समझ में आ रही है तो एक नरेंदर मोदी जी और एक राहूल गांदी इन दोनों को तो आप जरूर जानते ही होगे और मैं एक यूटीब चैनल आइडिया बताता हूँ जिससे है न यार आप इन दोनों की वीडियो का यूज करके एक अपना यूटीब चैनल ग्रो कर सकते हो कैसे कर सकते हो और ये कौन कर रहा है एक एक एकजामपल दिखाता हूँ मैं आपको दमुल्क नाम से एक यूटीब चैनल है दमुल्क इंडिया इसके अगर आप देखोगे न दो लाख उनतर हजार सब्सक्राइबर्स हैं और अगर मैं इनकी वीडियो दिखाऊं यहाँ पे देखो आप जी ट्वंटी सब्मिट न्यूज यहाँ पे बेस्ट ओफ नरेंदर मोधी मोधी अंटोल स्टोरी अगर मैं इन वीडियो को आपको प्ले करके दिखाऊंगा ना यहाँ पे चलो यह वाली वीडियो हम प्ले कर लेते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा अब देखो मोधी जी के साथ यह फणी मोम यह कुछ लाइव स्ट्रीम से अगर मैं इस लाइव स्ट्रीम पे क्लिक करता हूँ ना यहाँ पे देखो आप लाइव स्ट्रीम के नीचे लिखा है क्रियेटिव कोमन एट्रिब्यूट लाइसेंस रियूज अलाउड मतलब इस कोंटेंट का आप रियूज कर सकते हो इस लेंगे बेस्ट वीडियो निकाल के अपने यूट्यूब चैनल पर अप्लोड करके अच्छे कासे व्यूज अच्छे कासे पैसे अर्न कर सकते हो इसमें और यह आईडिया न बूम पे चल रहा है इतना ज़ादा यह व्यूज आ रहे हैं इन चैनल पर बहुत जादा व् बाई 21 जून 2023 को और यहां पे अगर आप इनकी वीडियो देखोगे ना चार ही वीडियो अपलोड की हैं पहली वीडियो दो महीने पहले की थी 303 व्यूज आई फिर एक महीने पहले की 1.2 के व्यूज आई फिर एक महीने पहले की 2.2 के व्यूज आई और अब अगर आप इनक अच्छी तरीके से ग्रो हो रही है अगर इनका दूसरा यूट्यूब चैनल भी मैं आपको दिखाऊंगा कि इस तरीके से आप अपना पूरा चैनल बना सकते हो यहां पे आपको यूट्यूब चैनल दिख रहा होगा स्टडी आईक्यू आईएस 15 मिलियन यूट्यूब पे सब्सक्राइबर्स हैं इनकी है एक सीरी चलती है जो कि अंकित अगरवाल लेते हैं और इस सीरी में क्या रहते है जो भी न्यूज आती है उसके ऊपर एक अच्छी सी रिसर्च करते हैं यह और रिसर्च करने के बाद है उस पर सारी चीज़े यूट्यूब पे बताते हैं अपना फेस भी शो नहीं करते हैं बैस प्रोपर वीडियो चलती है इनकी एक वीडियो दिखाता हूं मैं जो कि स्टडी आईक्यू की यूट्यूब चैनल पे जाती है डू एलियन्स एक्जिस्ट नासा अन्विल इंपोर है हर न्यूट चैनल से आप सारी इंफोर्मेशन कलेक्ट करके अपना एक इस तरीके से प्रेजेंटेशन बनाके पीपीटी बनाके आप उन सारी चीजों को एक्स्पेइन करके हैं ना सारी कि सारी एंगेजमेंट ले सकते हैं इस वीडियो पे अगर आप देखो ना अभी य ये यूट्यूब चैनल मेरा फेवरेट यूट्यूब चैनल है लेकिन ये बनाना आसान नहीं है लेकिन अगर आप बनाना चाहो तो बना सकते हो बहुत ही मुश्किल भी नहीं है क्योंकि जिंदिगे में मुश्किल कोई चीज नहीं होती है सब कुछ आसानी रहते हैं यहां सारी YouTube पे वीडियोज मिल जाएंगी बहुत सारे सोफ्ट्वियर्स होते हैं अगर आप 3D एनिमेशन सीख जाते हो ना तो यहां पर अगर मैं इनकी एक वीडियो प्ले करके दिखाऊ ना आपको देखो इनों ने पूरा एनिमेशन बनाया है कि चांद के उपर ऐसे कोई गिरा है और उसके वज़ेसे यह सारा ब्लास्ट हुआ है तो इस तरीके की वीडियोज आप बना सकते हो इसमें है आपको 3D एनिमेशन पता करना और आपको फोकस्ट होगे काम करना और लगातार काम करना और मैंने एक YouTube Channel क्या करता है निए सारी की हैंना Space की वीडियोज बनाते हैं और अगर इनकी वीडियोज अगर आप प्ले करके देखोगे ना जैसेた हमने यह वीडियोज प्ले की है पूरा hearing पूरा स्पेस के बारे में बताया गया होगा और ये सारी वीडियोज जो यहाँ पर show करते हैं, अपनी एक script तो आपको बनानी पड़ेगी, script वाली वीडियो पर, मैं अभी काम चल रहा है, मैं एक script की वीडियो बहुत जल्दी लेकर आने वाला हूँ, जिससे आप अपनी वीडियो किये न, script बना सकते हो, अब इस वाली वीडियो में, जो यह space वाली विदियोजें या बागी कोई भी विडियो जोती है इनमें आपको फेस नहीं दिखाना फड़ता है इनके लिए विडियो कहां से लूंडे कहां से इनका इनका वेबसाइट बताता हूं ना यह एक पैक्सेल स्वेबसाइट है अब अगर हम अर्थ की वीडियो देखना चाहें कि यर यर्ट से रिलेटीट कोई विडियो बना रहे हो आप तो उसकी वीडियो अगर देखना चाहते हो नो यह जो को इतनी सारी वीडियो है आप आसाणी से इस वेबसेट से सीदा का सीदा फ्री डाउनड कर लिंक आता है अब जो सिक्स्त यूट्यूब चैनल आईडिया यार थोड़ा क्रिएटिव आइडिया बहुत ही जबरदस चीजआ अगर आप यह चीज कर सकते हो न तो यह वाली वीडियो बनाने लग जाओ कि यह न लोंग वीडियो में तो च डिजाइन बना दिया और उस वीडियो को रिकोर्ड करके अपलोड कर दिया इस वाली चीज को अगर आप लोंग वीडियो शोट वीडियो दोनों जगे करते रहोगे ना तो आपकी वीडियो पर कुछ टाइम बाद अच्छे वीज़ाने लग जाएंगे क्योंकि ऐसी वीडिय हो यहाँ पर देखो कोई भी सेंसिटिविटी सटेंग सब्धादивает नहीं दिखए अपने मोबाईल कश्रिन करते अपना फेस नहीं दिखाते मैं आपको यह पहली सव invasive बण रिखहा हुआ है और इसे बेङए और उनका युई-ब सफिर रोग्शा होए जिए नहीं चैनल मोनेटाइज है आपको कोई भी टेंसे लेने की जरूत नहीं है कि मेरा यूट्यूप चैनल मोनेटाइज होगा या नहीं होगा अगर मैं इस चीज पर काम करता हूं तो दोस्तों जो नेक्स यूट्यूप चैनल है न वह एक न्यूज कोई भी इंडिया में बहुत सारी न्यूज चलती रहते हैं वो न्यूज आपको मिलेंगी कहां से नैं या हम आपको बता दुँगा कि ट्रेंडिंग न्यूज आप कहां से डूंसकते हो और यही ए मैं बता रहे हैं BBC न्यूज Gwen अब भी ऐसे न्यूस चैनल बना सकते हो न्यूस लिएटड वीडियो बना सकते हो आईडिया तो मैं आपको बता दूँगा नेकिन उससे पहले मैं topic पे न ज़्यादा लोग पहले से interested रहते हैं तो आप यहाँ पे Google trends एक website है वहाँ पे जाके trending now पे click करके न आप सारे trending topics देख सकते हो यह है daily search trends की भाई daily कौन सा चल रहा था यहाँ पर यह 15 September को यहाँ पर रियल टाइम देख सकते कि आज के दिन कौन से topics trend में चल रहे हैं यहाँ पर अगर हम देखे Asia Cup trend में चल रहे हैं तो Asia Cup से related कौन से news article trend में चल रहे हैं यहाँ पर सकीबल हसन से related video चल रही हैं यहाँ पर यह कुछ keywords हैं इन सारे keywords पर ज्यादा सर्चीज आ रहे हैं तो अब बात करते हैं आपको लोगों के speech को यूज करना है जो भी बड़े लोग हैं जो भी महान लोग है ना उन लोगों ने जो speech दिऊ हुई है motivational speech हो या कोई emotional speech हो किसी भी तरीके की जो speech होती है ना उन सारी speech की बस आवाज आवाज निकाल लो और उस आवाज का यूज करके आप उस पे ना पैक्सल से वीडियो उठाके सारी की सारी वीडियो एड़ करके एक अच्छा YouTube चैनल जनरेट कर सकते हो यहाँ पर यह YouTube चैनल देखो आप सब्सक्राइबर के बहुत करीब हैं अगर आपने अभी तक हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और वह जो बैल आइकन है ना उसको जरूर प्रेस कर लो ताकि मैं जब भी वीडियो बनाऊ ना आपको सबसे पहले नोटिफि है ना यह मेरी ममी ने में को सुनाई है और यह अभी लेटेस्ट में सुनाई है कि बेटा यह वाली चीज है ना तो अपने वीवर्स के साथ शेयर कर सकता है तो आपको पता ही है ममी ने बोल दिया तो उसके मना कर ही नहीं सकते है ममी ने तीन चैर वीडियो देखी मेरी और उसको देखते हुए उन्होंने में को एक स्टोरी बताई कि भाई तू इस मोटिवेशन को भी आड़ कर इस चीज के बारे में भी लोगों को बता आज की स्टोरी है ना वो मा की तरफ से आई है तो यह मा के लिए एक लाइक जरूर कर दो हम अपनी स्टोरी को स्टार्ट करते ह वही किसान रहता है उसका बहुत बड़िया खेट चल रहा होता है सब कुछ अच्छा चल रहा होता है बहुत ही अच्छी फसल रहती है यहां पर आप देख रहे हो ने यह सारे के सारे जो खेट रहते हैं बहुत सारे खेट वो उसकिसान की रहते हैं बहुत अच्छे कासे प बच्चे रहते हैं यर उनको इना जिंदगी में कभी भी ऐसा दुख देखने को नहीं मिलता है उनके पास अच्छे पैसे थे सब कुछ अच्छा चल रहा था तो वो ऐसे ही ग्रो होते रहते हैं उनको है न कभी भी यह नहीं लगता है कि यार मेरे को जो चीछी चीए थी मेरे को नहीं मिली यार कुछ साल बीट जाते हैं वो जो बच्चे रहते हैं वो बड़े हो जाते हैं और अब देखते हैं आगे क्या होते हैं ऐसे करते करते बहुत साल बी ही नहीं कि उनको hard work करने की जुरत पड़े अब जैसे ही वो किसान थोड़ा भूड़ा हो जाता है तो उनके जितने भी खेत रहते हैं आसपास उन सब में क्या होता है आपने देखा होगा जमीन पे अगर आप काम नहीं करोगे जमीन को अच्छे से खोदोगे नहीं तो वहां स करते हैं इतने पैसे बसते नहीं है कि मैं भी एक किसान वाली फैमिली से हूँ खुद भी खेत में काम किया है और मिले को पता है कितनी जादा मेहनत रहती है यहां पर लैप्टोप पे कंप्यूटर बैठके काम करना बहुत आसान है लेकिन जब हम खेत में जाते हैं ना बूड़ा हो जाता है तो उनके खेत में बड़े बड़े घास हो जाती है कि जितनी खेती हो रही थे ना वो खेती आना बंद हो जाती है अब यार जो वो किसान था वो बहुत ही बूड़ा हो गया था बहुत ही ज़्यादा बिमार हो गया था तो आपने सारे बच्चों को ब है और उनको यह बात पता चलती है तो सारे बाइ अपने लग जाते हैं हैं हम वह खजाना ढूनते हैं एक भी कोना नहीं छोड़ते हैं वो खेत के सारे के सारे कोने हैं खोड़ डालते हैं वो जैसे ही सारे के सारे खेत को खोड़ते हैं तो उनको समझ में आता है कि हमारी जो फसल हो रही थी अभी तक जो हम फसल नहीं कर रहे थे जैसे ही वो खोड़ देते है न सारे के तो समझते हैं कि यार खजाना तो नहीं मिला चलो इसमें बीज ही डाल देते हैं इसमें कुछ उगा ही देते हैं तोड़े दिन बाद में जैसे उनकी फसल उगती है जैसे उनके पास पैसे आते हैं हमने यार सारे खेत में जो बीज डाल दी है वो बहुत अच्छा का किया हमने जो पूरा खेथ खोदा वे टाइम वेस्ट नहीं था क्योंकि उनको पहले तो लग रहा था यार पूरा का पूरा खेथ खोद दिये हैं हमने और कहीं भी खजाने नहीं विला पापा ऐसे बखवास कर रहे था चलो बीजी डाल देते हैं हमें कुछ भी समझ में नहीं है इतनी महनत कर वाजी लेकिन कुछ खजाना तो मिला ही नहीं लेकिन जब उनकी जब फसल बनके तीयार होती है और उस फसल को जब बेचते हैं ना तब उनको समझ में आता है कि भाई यह जो जमीन थी जमीन में जो हमने फसल लगाई ना वही असली पैसा है और भाई जमीन ही असली पैसा है यर मिटी से ही बने है मिटी में गुल जाना है स्टोरी का मॉटिव क्या था ना कि यह उनका बाप उनको hard work करना सिखाना चाहता था उनको एक message देना चाहता था कि अगर आप आज hard work करोगे अगर तुम भाई आज खेत खोद दोगे अगर उसमें फसल डालोगे तो 6-7 महीने बाद तुमें वो चीज मिलेगी अगर तुम आज जिम जाना start करोगे अगर तुम सोचो कि भाई एक week में मेरी body बन जाए एक week में मेरी muscles बन जाए तो भाई ऐसा नहीं होता है आपको बार-बार चीज repeat करनी पड़ती है again, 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 again और यह जब again, again बार-बार आपको चीज करते हो उना उससे ही आपको gain होता है उससे ही आपको फाइदा होता है अगर आप YouTube पे वीडियो record करोगे अगर आप camera को face करोगे ना तो आप हर वीडियो के साथ बहुत ज़्यादा grow कर रहे हो आपको वो दिखेगा नहीं आप एक चीज करना आप है ना, अपने घर पे push-up करना, start करना daily की आपको 40 push-ups करनी है और आप एक महिने तक 40 push-up करना क्या आपको daily पता चलेगा कि आज तो मेरी body एकदम से बन गी है सब किछी को दिखने लग गया लेकिन भाई नहीं पता चलेगा लेकिन अगर 30 दिन के बाद जाके आप देखोगे कि हाँ भाई मेरी कितनी muscles grow होगी है तो पहले से लेके 30 दिन के अंदर आपको फरक दिखेगा तो कोई भी चीज है यह एकदम से नहीं मिलती है अगर आप अपनी जिंदी में कुछ अच्छा करना चाहते हो आप एक तो practice करना मत छोड़ना बार बार जब आप practice करोगे बार बार try again करोगे उससे ही आप gain करोगे और उससे ही आप success तक पहुंचोगे जब आप practice करते रहोगे बार बार किसी चीज की practice करने से न आप आदमी पूरा perfect हो जाता है दोस्तों अगर आप यहां तक वीडियो देख रहे हो न तो यह comment section में जरूर बताना कि जो मम्मी ने मेरे को story सुनाई यह आप लोगों को कैसे लगी और मैं मेरे मम्मी को भी बोलूँगा कि comment section में जाके जरूर पढ़े कि लोगों ने क्या comments की है आपकी story के बारे में thank you so much love you all tata bye bye